नमस्कार दोस्तों वाइफाई शीरा में आपका स्वागत है हम आज बात करने वाले साधान ब्याज के नेक्स्ट पार्ट की जिसमें हम देख रहे हैं कि आपके सामने में क्यूस्टन है यदि कुल ब्याज दिया हुआ हो तो हम इस प्रकार के क्यूस्टन को कैसे अलगरेंगे और बिना कहीं एक्स माने या एक्स वाई की कहीं हमें जरूत नहीं पड़े उस तरीके से हम इसको करेंगे वो कैसे हमें दे रखा है कि साट जार रुपे की रासी जिसका कुछ बाग बारा परसेंट तथा सेस बाग पंदरा परसेंट की दर से साधान ब्याज पर उधार दि दिगई रासी क्या होगी तो बताएं दोस्तों इस प्रकार के क्यूशन को हम कैसे करेंगे यहां पर दो क्यूशन है उसमें हम दो तरीके से कर सकते हैं पहला तरीका तुछ बड़ा वाला है वो क्या है कि भई साट हजार रुपे थी और इन साट हजार रुपे को कितने अब पहले भाग का जो ब्याज है वो कितना लगता है 12% लगता है वार्शिक ब्याज का मिला एक साल का ही ब्याज है तो X का 12% ब्याज होगा 12 बटा सो पलस दूसरा भाग जो है 6000-X उसका कितना ब्याज है 15% तो यहां से 15 बटा सो जाएगा और इन दोनों ब्याज को अगर हम जोडें तो बराबर में आएगा 7800 और यहां से इस परसन को दोस्तों हम सरल करेंगे तो X का मान आएगा जो X का मान आएगा वो क्या आएगा 12% की दरद पर दिया गया धनाएगा और 60,000 में से X को माइनिस कर देंगे तो वो कौन सा आ जाएगा अपना 15% की दर पर धन जो द जारर उपए थी किते रुपए 60 000, और इन 60 000 को दो बागों में बाटा जिस में ব है पहलावाग तो है वह बारा पर्सेंट की दर से और दूसरा बाग 15 और सग और वार्सिक ब्यामार typically गर्ट और इसमें एक साल का कितना लग रहा है 15% ब्याज तो यहां पर दो एक-एक साल के ब्याज यहां पहले वाले धन पर 12% ब्याज होगा और दूसरे वाले पर कितना 15% तो यहां से आप देखेंगी वही 60,000 रुपय है इसमें यह तो 12% हर 15% को अगर हम टुकडों में तोड ले 12% प्लस 3% बना ले तो यहां से 12% 12% तो सेम हो जाएगी रासी रासी अलग लेकिन 12% ब्याज तो दोनों का मिला कर सेम ही होगा तो वो कैसे अगर हम 60,000 का 12% ब्याज न यानि कि 7,200 रुपय ब्याज आ गया अब यह 7,200 रुपय ही ब्याज आये लेकिन दोस्तों हमें टोटल ब्याज कितना दे रखा है अठातर सो रुपे दे रखा है अब ये अठातर सो रुपे ब्याज जो है वो किस वज़े से आया भाई यहां बैतर सो होना चाहिए हो रहा कितना अठातर सो है यानि ब्याज एक्स्ट्रा आ रहा है अब एक्स्ट्रा ब्याज कितना आ रहा है बैतर सो से यह कितना ज्यादा है 600 रुपेज जादा है 300 से 600 रुपेज जादा आये Extra ब्याज जो आया अपना वो कितना आया 600 रुपेज जो है वो किस वज़े से आया यहाँ पर आपने देखा कि 12% 12% तो सेम है और यह 3% जो है extra और यही किस के बराबर होगा 600 के बराबर होगा तो यहां 3% extra है यहां पर extra 600 रुपे तो 3% की वज़े सी तो आया है 3% बराबर 600 है तो दोस्तों 1% बराबर कितना होजेगा 600 बटे 3, 3 से कट गया 3 दू अच्छा है यहां गया 200 जब 1% बराबर 200 है तो यहां वाला धनतों अपने आप में 100% ही होगा जब 1% बराबर 200 है तो 100% बराबर कितना देगा 100 गुणा 200 यानि 20,000 रुपे आदेंगे तो हमने देखा कि 15% पर जो राशी उदार दी गई थी वो 20,000 रुपे थी तो बताईए वही 60,000 रुपे में से 20,000 रुपे आपने 15% की दर पर दे दिये तो फिर 12% की दर पर कितना दोगे 60,000 में से 20,000 कम कर दो तो यहाँ कितना दोगे आप है 40,000 रुपे उदार दोगे जो परशन पुछे उसी का जवाब आप दे सकते हो अगर आपको 12% की दर पर पुछे तो 40,000 रुपे आजाएगे और 15% की दर पर पुछे तो कितने आ जाएंगे 20,000 रुपे उमीद है दोस्तों कि आपके समय में आया होगा अब हम इसी प्रकार का एक क्यूसन और देखते हैं और कैसे करते हैं उसको यहां तो वार्षिक ब्यासता वार्षिक के बजाए आप बोलो सर यहां पर 2 साला जाए 3 साला जाए, 4 साला जाए, 4.5-4 साला जाए तो हम इस प्रकार के क्यूसन को कैसे करें तो देखे दोस्तों यहां पर एक परसन है कि 20,000 रुपे की राषि जहां 60,000 है उसकी दिगर मैं कितना कर देता हूँ 20,000 रुपे कर देता हूँ 20,000 रुपे की राषि है जिसका कुछ बाग तो 8% और सेश बाग जो है उसको 9% की दर से साधान ब्याज पर उदार दिया जाए तो कुल वार्षिक ब्याज नहीं है बलकि यहां पर क्या दे रखा है कुल दो वर्स का ब्याज कुल दो वर्स का ब्याज जो दे रखा है दोस्तो वो 3360 रुपे दे रखा है कितना दे रखा है 3360 रुपे दे रखा है तो बताइए कि 8% पर उदार दिया राषि कितनी होगी परसन सेम ही है बस थोड़ा सा चेंज जो है इसमें दो दरे अलग लिख दे दी है दन राषि अलग दे दी है और समय दो साल दे दिया है वाकि और कोई चेंज नहीं है उसी तरीके से ये परसन पना हो जाएगा कैसे दोस्तों यहाँ पर 20,000 रुपे की राषि है और इसको दो बागों में बाटा पहला भाग जो है उसे 8% की दर पर और दूसरा भाग जो है उसको 9% की दर पर उधारे दिया गया लेकिन दोस्तों यह बोलना की 2 साल का ब्याज दे रखा है जब दोस्तों यह दर तो अपनी वार्षिक है यानि की 1 साल का ब्याज 8% है तो 2 साल का ब्याज कितना हो जाएगा ये 8 तुना 16 परसेंट ब्याज हो जाएगा और यहां भी 2 साल का 9 परसेंट 1 साल का तो 2 साल का कितना हो जाएगा 9 तुना 18 परसेंट ब्याज हो जाएगा अब दोस्तों ये टोटल 3360 दे रहा है अपन क्या करते हैं 16 परसेंट तो पढ़ाई है और 18 परसेंट को 16 परसेंट पलस 2 परसेंट कर देते हैं ताकि 16 परसेंट दोनों में सेम आ जाए और 20,000 का अगर अगर आपन 16 परसेंट ब्याज निकाले तो 20,000 गुणा 16 बटा सो दो जिरो से दो जिरो कट गे 16 दूना 32 यानि 32 रुपए ब्याज क मिलते हैं लेकिन दोस्तों यहाँ पर यह 18 परसेंट है यानि 2 परसेंट एक्स्ट्रा है उसी की वज़ए से देखो एक्स्ट्रा ब्याज मिला कितना ब्याज मिला एक्स्ट्रा कितना मिला एक्स्ट्रा मिला हमें यहां 160 रुपए तो 160 रुपए जो एक्स्ट्रा मिले वो किस शोडा गट गया आठ बार यानि आ गया 80 जब 1% बराबर 80 है तो 100% बराबर कितना आ जाएगा 80 गुना 100 यानि 8,000 रुपए आजएगा अपना धन जो रासी 9% की दर पर उदार दिगई है वो है अपने 8,000 अब दोस्तो 20,000 में से आपने 8,000 रुपए जब 9% की दर पर उदार ये दिये गए तो बताईए 6 जो 8% की दर पर उधार दिये होगे कितने बचे 20.000 में से 8.000 कम कर दो तो कितने बचे 20.000-8000 तो 20.000 में से 8 गया 12.000 रुपए आ जाएंगे इस तरीके से भी हम इस परकार के क्यूसन को कर सकते हैं दोस्तों नेक्ट क्यूसन की बात करते हैं यहां पर क्यूसन आ गया अपना दोस्तों कि A B को A B को पानसो रुपे और C को कुछ रासी समान समय के लिए आठ परसेंट वार्षिक दर्से या पर्तिवर्ष की दर्से वार्षिक दर्से साधरन ब्याज पर उधार देता है साधरन ब्याज पर उधार जिता है यदि उसे चार वर्षों में दोनों से कुल दो सो दस रुपे ब्याज के रूप में मिलते हैं ब्याज के रूप में मिलते हैं तो उसने सी को कितनी राज सी उधार दी ये परसन है दोस्तों अपना यहाँ पर भी हमें कुल ब्याज दे रखा है और जो ए आदमी था इसने दो आदमियों को पेसे दिये अब पहले आदमी जो बी था और दूसरा आदमी था कौन सी तो पहले आदमी को कितने पेसे देता है ये पहले आदमी को देता है पान सो रुपे बी को देता है पान सो रुपे और सी को कितने देता है पता नहीं हम सी रुपे माल लेते है तो सी को सी रुपे देता है और समान समय के लिए आठ परसेंट की दर पर समय कितना देरखा दोस्तों यहां पर समय देरखा चार वर्स यहां भी चार वर्स है और इसको भी चार वर्स के लिए देता है तो दोस्तों जब यह 8% की दर पर कोई धनुदार देता है यह 500 रुपे देता है 8% की दर से 4 साल के लिए तो मूलदन गुणा दर गुणा समय बत्ता में क्या 100 तो ये ब्याज हो जाएगा अगर नी हो जाएगा ये हो जाएगा बी से प्राप्त ब्याज और सी जो है, सी को कितने देता, सी रुपे देता है आठ परसेंट की दर से चार सालबाद तो इतना ब्याज हो जाएगा और B का ब्याज प्लस C का ब्याज इन दोनों से मिला कर टोटल कितना ब्याज मिलता है 210 रुपे मिलता है इन दोनों को जोडने के बाद 210 प्राप्त हुआ यहां से देखिए 20 से 20 कट गए 5 गुणा 8 40, 40 गुणा 4 हो गए 8 चोप 32 बटा में 100 बराबर 210 तो यहां से दोस्तों जो 160 है इस 160 प्लस का है इसको कहा बेज़ें उदर बेज़ें तो माइनस का 10 हो जाए 160 माइनस का हो जाएगा तो यहां से कितना बचा अपना 0, 11 में से 6, 5 तो यह अपना 50 रुपे बच गया और यह किसके बराबर है C गुणा 32 बटा 100 के बराबर है अब आप काट सकते हो 4 के पाड़े से 8 बार यह 4 के पाड़े से 25 बार 2 के पाड़े से 4 बार कट गया 2 से यह कट गया 25 बार तो आपने देखा कि 25 गुणा 25 कितना हो जाएगा यह 625 हो जाएगा दो बच गया 22, 4.25 फिर दो बच गया तो 25, 4.24 फिर कितना बच गया एक तो 10, 4, 2, 8, 4.25 यहां से आप 156 रुपे और 25 पैसे आपने क्या किये थे सी को उधार दिये थी तो सी का धन कितना आ जाएगा 156 रुपे 25 पैसे यह 156.25 रुपे तो उमीद करता हूँ दोस्तों आपकी समझ में आया होगा इसके बाद हम एक परसन ओड लेते हैं यहां पर परसन जो अपना है वो यह है दोस्तों एक आदमी ने अपनी पूंजी का एक आदमी ने अपनी पूंजी का अपनी पूंजी का एक बटा तीन भाग साधारण ब्याज की साथ परतीशत दर एक बटा चार भाग आठ परतीशत तथा सेश दस परतीशत वार्शिक दर से निवेशित किया तो उसे वार्शिक आई 561 रुपे हो तो निवेशित पूंजी क्या होगी निवेशित पूंजी क्या होगी तो इस क्यूंज को हम कैसे करेंगे यहाँ पर एक आद्मी ने अपनी पूंजी का एक बटा तीन भाग फिर एक बटा चार भाग और फिर बोला है सेश तो दोस्तों अपन पूंजी या तो मान सकते हैं एक्स रुपे तो x रुपे मान के करोगे तो x बटा 3, x बटा 4 फिर इन दोनों को आप x में से माइनस करोगे तो 6 पुंजी रहेगी इस तरीके से करें तो थोड़ा सा अपना जो क्यूसर है दोस्तों वो बड़ा हो जाता है अब इसको थोड़ा सरल के से करें अपन क्या गरेंगे यहां नीचे कितना दे रखा है एक बटा 3 है तो 3 यहां कितना दे रखा है 4 तो आप मान सकते हो एक एसी रासी जिसमें 3 का भी भाग चला जाए और 4 का भी भाग चला जाए तो मैं मान लेता हूँ 3 चो के 12 रुपे तो बारा रुपे में कुल मान लेता हूँ, कुल पुंजी, अगर मैं बारा रुपे मानता हूँ, तो बारा का एक बटा तीन कितना होगा, बारा बटा तीन यानि चार रुपे, बारा का एक बटा तीन, यानि चार हो जाएगा, फिर बारा का एक बटा चार, चार से कड़ गया तीन बार तो ये तीन रुपे हो जाएंगे अब जब चार रुपे आपने दे दिये साथ परसेंट की दर पर तीन रुपे दे दिये आठ परसेंट की दर पर सेज कितने बचे आपके पास चार और तीन साथ रुपे तो आपने दे दिया है और बारा में से साथ रुपे उदार दे दिया तो बच्चे कितने फिर पांच रुपे तो यहाँ पर आपने देखा कि चार रुपे जो थे इनको दिया आपने कितने साथ परसेंट की दर पर और समय कितना दे रखा है? वारशी का आए वारशी का मँनों एक साल की तो यहां पर चार का 7% पलस तीन का कितना? 8% ब्याज पलस 5 का कितना? 10% ब्याज इन तीनों को जोड़े तो इस टोटल ब्याज आता है अपना कितना? 7× चोग 28 पलस 83 24 और 50 तो 50 20 70 20 90 98 में और 4 कितना आजाता है 102 परसेंट आजाता है टोटल ब्याद जो आता है वो अपना कितना आजाता है 102 परसेंट ब्याद आजाता है दोस्तों तो यहां से यह जो 102 परसेंट जो होगा वो किस के बराबर होगा 561 के बराबर होगा 102 परसेंट किसके बराबर होगा 500 61 के बराबर होगा तो यहां से अपन एक परसेंट बराबर निकाल सकते हैं तो एक परसेंट बराबर कितना आएगा अपना दोस्तो इसको एसे नहकरके थोड़ा सा परसेंटेज में नरख के ओसे भी कर सकते है आपन कि हम एक जो दो परसेंट है इसको आप लिख सकते हो एक सो डो बटे 100 यानि कि 10.2 सुरी 1.02 1.02 लिख सकते हो और ये 1.02 ब्याद होता है अगर 12 रुपे आपने उदार दिये होते तो टोटल ब्याज आपको कितना मिलता 1.02 रुपे मिलता 1.02 का मतलब ही कितना है 561 है तो 1.02 का मलब 561 तो 1 का मतलब कितना आजाएगा अपना 561 के बट्टा में 1.02 आजाएगा पॉइंट टटेगा उपर चला जाएगा कितना 100 और आप इसे काट सकते हैं 2 के पाड़े से काटे अगर तो 2 से कट जाएगा ये अपना 51 बार ये 2 से कट गया 50 बार 51 का भाग देंगे 51 का एक बार जाएगा 5 बज गया 51 तो ये कट गया एक बार तो 11 पन जो 50 पचपन और ये आगया 550 तो एक का मतलब कितना आगया अपना 550 दोस्तों ध्यान से देखना कि 7 गुणा चियार 28 परसेंट ब्याज होता है ये 24 परसेंट और 50 परसेंट टोटल 102 यानि 102 बटे 100 ये किस के बराबर हो जाएगा 561 के बराबर जब 1.02 561 के बराबर तो एक किस के बराबर हो जाएगा 550 के बराबर लेकिन हमें क्या पूछा है दोस्तों परसन में कि कुल पुंजी क्या थी तो हमने देखा पुंजी हमने कितनी वानी थी जब एक का मतलब पान सो पचास है तो बारा का मतलब कितना हो जाएगा बारा गुणा पान सो पचास गुणा कर दो बारा पंजे साथ बारा पंजे साथ होर से कितना च्छासट और ये आ जाएगा जीरो तो अपनी जो रासी है वो 66 सो रुपए आ जाएगी और ये ही आपका क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा इस तरीके से इस परसन को हम हले कर सकते हैं next question लेते हैं दोस्तों बहुत ही शानदार यूसन है question ये है दोस्तों कि उन वर्सों कि नियूनतम संख्या क्या होगी जिन में 2600 रुपए 6 सही दोवट्टा 3 परतिशत वार्चिक दर से साधान ब्याज की रासी रुपए की यथा तथे रुपए की यथा तथे पूरी संख्या हो जाएगी अब इस परसन का मतलब क्या है दोस्तों इसका मतलब ये कि उन वर्सों की नियूनतम संख्या बताईए 26 रुपए अगर आप किसी को उधार देते हो और 6 सही दोवट्टा 3 परसेंट वार्चिक जो दर लगती है तो जो रासी आएगी वो दोस्तों यथा तथे पूरी संख्या होने का मतलब क्या है कि वो संख्या पूरी पूरी आए दस्मलों में ना आए तो हम क्या करेंगे हमारा तरीका वो रहेगा मूल दन गुणा दर गुणा समय बटा सोबरा वर ब्याज होता है तो हमने देगा 2600 रुपए है उन पर दर मूल दन गुणा दर कितनी है चैसे ही दो बटा तीन तो चैतरी एठारा और दो बीस बटा तीन हो गया गुणा समय टी माल लेते है और बटा में कितना आ जाएगा सो आ जाएगा अगर दोस्तो हमें वो पूरी पूरी संख्या चाहिए तो हम किस प्रकार करेंगे पहली बात तो आप जीरो दो जीरो से दो जीरो ये काट दोगे तो यहां से दिको 260 गुणा दो है 260 भी है और दो भी है लेकिन नीचे कितना है तीन है आप तीन से न तो 260 को काट सकते और नहीं दो को काट सकते यानि इसमें भाग देते हैं तो बताव टी की जगह ऐसा नियुंतम कौन सा मान रखे जिससे पूरा पूरा भाग चला जाए तो क्या रखोगे तीन रखोगे और तीन रखते ही इस 260 गुणा दो तीन से तीन कट चुका है तो 26 गुणा बावन यानि 520 रुपे नियुंतम यथा तत्य पूरी संख्या जो आती है वो मिलेगी और यहां पर समय पूछे तो कितना हो जाएगा तीन वर्स इसी प्रकार का एक क्यूशन ओन लेते हैं दोस्तों कि 800 रुपे की राशी तीन वर्सों में साधर्ण ब्याज पर 920 रुपे हो जाती है तो यदी दर तीन परसेंट बढ़ा दी जाए जाए तो समान अवधी में वहरासी कितनी हो जाएगा कैसे करेंगे इस प्रकार के परसन को हमने देखा कि 800 रुपे की राशी जो है वो कितनी बन रही है 920 रुपे बन रही है समय कितना ले रही है तीन वर्स आठ सो रुपे 920 रुपे बन रहे है अब या तो इसकी दर निकाल के फिर 3 परसेंट दर जोड़ो वेसे करो तो अपना टाइम है वो ज़्यादा खराब होता है अगर टाइम को बचाना तो कैसे बचाएं कि 800 रुपे है वो 920 रुपे बन रहे तीन वर्स में अब जितनी भी दर है हमें मतलब नहीं है वो 920 रुपे तो बनने ही बनने है और ये 3 परसेंट दर बढ़ा दी जाए तो व गुणा समय तो 3-3-9 परसेंट ब्याज बढ़ जाएगा तो यहां से 800 का 9 परसेंट कर दो आप 2-0 कट गे 90 रुपे तो ये बैतर रुपे जो है वो जितनी दर बढ़ी 3 परसेंट तो 3 साल में 9 परसेंट बढ़ जाएगे यानि बैतर रुपे और ब्याज के बढ़ जाएग तो 920 में बैतर रुपे जोड़ दो आपकी कितने आ जाएगे 2-7 और 2-9, 920 में रुपे हो जाएगे तीन साल बाद ठीक है दोस्तों नेक्स्ट हम किस से रिलेट एडिकूशन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू वीडापाणी की अनुकंपा से संकर्व करते हैं की कटिन परिशम उत्करस लगन समन में वैपोन आत्मिस्वास के योग से हम अपना लक्षे प्राप्त दरहे हैं तथा भविश्य में भी करते रहेंगे और जो कुछ करनी है उसके लिए नहीं सब्द हमारे सब्द कोश में नहीं है जैसिर्म जैसिर्म तथा नहीं हम जर्का सिज्थ में विए नी करते हैं जैसिर्म अग्लाव से लगवान में तनका अगाइब अगा जो को एी जदिता है तो एफ एफ एम एक साटवाँ ऑ्लाव जदाने जदाने का लगवाने गुजता है मैं जुवाज्जी का और उनकी तुरी पुष्टिकूर का बहुत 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 अबाद परटना चाहता हूं आपको भी यही आवसकता है मैनर विश्वाज नहीं कुछने दे चाहि गुरुजर्म हो चाहि अपने मातापिता हो चाहि नित्र हो साथी हो उसका विश्वाज नहीं कुछने दे मैनर करें लगर के साथ में करें एक अध्रचित्त होकर की एक लक्षे लेकर के चलेंगे तुस लक्षे से आपको पाने से कुई रोप नहीं सब्सक्राइब आज के इस बहुत ही शांदार कारे करम में उपस्तित राजस्तान सरकार के शिक्षा मंत्री महादर माननी है श्रीमान जोरील सिंजी प्रकासरा साथ राजस्तान पत्तरीका के श्रीमान विनोजी चौहान साथ और यह आपकी शिराब कोच्छें का अहुक भागेया शो भागेया इमानी चिक्षा मंत्री महादर को बताना चाहूंगा आपके इस इस इस्टान में भी ऑर ऐस के विद्यार्तिय दैमरत है रिट के डेवल फास्ट सेकेंगे विद्यार्तिय दैमरत है पट्वार भर्दी की बच्चे तयारी कर रहे हैं ऐसे सी जीडी की तयारी कर रहे हैं लोको पाइलेट सीवीटी की तयारी कर रहे हैं मंत्रि मौदेश पूरा लगवर राजस्तान का विद्याति आपके यहां पर है और दूसरे शब्दों में एक नहुंगा कि आपके पास उस दूसरे राच्यों से भी विद्याति और यह विद्याति आसपास में जब फोटो देख रहे हैं आप किवारों पर जब इनकी मंज़ आसीज वो ले रहे हैं उस एक्जाम के लज़्दिक कर एक्टम लज़्दिक तक जाकर आए हुए क्योंकि बिना योगे टीम के कुई उस मंजिल तक पहुंचा नहीं सकते और अब मैं यह जहना चाहूंगा कि सीकर एक एजुकेशन हब के रूप में अपनी पैचान स्ताफि हैं यह सब आपके शिक्ष्या के नुमाइने हैं और अपने आप जीवन को वहतर बनाने के लिए दिन रात एक तरुकेशन हैं पूरी अपने तनमंधन से समर्पीद है परबल रूप से पतिवद्ध है कटिवद्ध है मैं राजस्तान पत्री का परिवार को बहुत बहुत धन्यवार देता हूं कि एक स्काड़करम को यहां संपन करने का हमें होका दिया और राजस्तान सत्या के सुक्षा मंतरी महदे श्रीमान दोविन सिंसी डोटासा साथ को अबी में बहुत बहुत दिल से अभार रख करता हूं कि हमें हमारी विजातियों को आपने मारे तर्शन दिया जो दुनिना टिफ्स दी हैं हम उन टिफ्स का अनुरत पालन करेंगे इ नहीं के अभारत करते हैं आज का ये बड़ी सफलता का दिल आरेस प्रोपर में पैंक यू पैंच आपलान शांदार पाली में डाविया जबरदस्तर उसका सांस भुटने लगा वो उपर उचना चाह रहा था गुरू ने और जोड से दरबारिया उसमें पुरा जोड लगा रिया और जब एक-दो मिनट तक उसको दवाए रखा और बिल्कुल जब लगा गी अब भी दवाए रखा तो ये मर जाएगा तब उसको छुड़ा वो जब बाहर वापिस आया तो उसने किया गुरू जी आपने क्या किया मैं तो क्या प्यूराद और आप तो उटा बेर तो माजनी करें तो गुरू ने कहा कि बिल्कुल नास्ट में आपको कैसा मेफूस हो रहा था जब दूरू तो उसने का कि वो जो फीलिग आपको उसको तो तो थी वो फीलिग अगर आप अपने किसी भी चीज को जो आप चाराद्ध आचीव करना चारते हो वो फीलिग वो अफ़र आप उसमें लगाऊ गए वो शिदत है और वो शिद्दत अगर आप पैदा कर लेते हो अपने लक्षे के लगदी तो मैं नहीं समझता कि लक्षे आपसे आप क्यों यह लक्षे आपसे पर से पर से लिए इसके बाद प्रास्तान पत्रिया की जान है बिनोची चोहन का भी यह बिजय स्तंब है यह आप सर्व के प्या जप्से में लेड़ा हो कि लिए गड़ी आपसे लेगा इसके लिए लेगे प्लाव के लिए लेगए झाल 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 झाल